Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज की वीडियो में हम बात करेंगे nocontactrule के हवाले से। कुछ भी शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि बड़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आज की मैं इस वीडियो में आपको दूंगी और I really hope कि ये वीडियो आपके लिए किसी ना किसी तरह हेल्पफुल रहे। सबसे पहले एक क्विक डिस्क्लेमर मैं यहाँ पर देना चाहती हूँ और वो ये है कि मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, आ, लेकिन जो कुछ मैंने अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस से सीखा है, जिससे मुझे फ़ायदा भी हुआ है, और एक दफ़ा नहीं बल्कि थ्रू आउट अपनी ज़िंदगी में मैंने जो जो चीज़ें अप्लाई की हैं और जिनके रिज़ल्ट्स मुझे मिले हैं, मैं वो आपसे शेयर करने जा रही हूँ। और ज़रूरी नहीं है कि हर कोई मेरी बात से एग्री करे, बट जिन चीज़ों से मुझे फ़ायदा हुआ, जो चीज़ें मैंने अप्लाई की और जिस तरह से ये nocontactrule मैंने अपनी लाइफ में कई दफ़ा अप्लाई किया और जो रिज़ल्ट्स मिले वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। सो, इसको आप बिल्कुल भी मैच नहीं कर सकते हैं एक प्रोफेशनल हेल्प के साथ। सो, ये क्विक डिस्क्लेमर मैंने आपको देना था कि मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, बट येस जिन चीज़ों से मुझे फ़ायदा हुआ है वो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी। और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, आखिर तक देखिएगा। सो, कुछ मिसकंसेप्शंस भी हैं nocontactrule के बारे में जो आज हमने ख़त्म करनी है। सो, शुरू करते हैं। सबसे पहली जो मिसकंसेप्शन है nocontactrule के बारे में, कुछ लोग कहते हैं 90 डेज़ का है, इतने डेज़ का है। सो, ये गलत है बात। nocontactrule सबसे पहले तो समझें कि है क्या। nocontactrule का सिंपली ये मतलब है कि आपने कॉन्टैक्ट इनिशिएट नहीं करना है। अब चाहे उसमें सदियां बीत जाएं, चाहे उसमें 10 दिन लगें, कई लोगों को you know timeline हर किसी के लिए डिफरेंट है। कुछ लोगों को बहुत जल्दी रियलाइजेशन हो जाती है कि उन्होंने ब्रेकअप नहीं करना, वो वापस आ जाते हैं 10 डेज़, कुछ लोगों के लिए 2 डेज़, कुछ लोग 1 घंटे बाद ही इनिशिएट कर लेते हैं। सो, जिसने अप्लाई करना है nocontactrule, यानी आप देख रहे हैं ना, तो आपने अप्लाई करना है nocontactrule। सो सिंपली आपने इनिशिएट नहीं करनी चैट। सो इस nocontactrule में आपने कांटेक्ट नहीं करना है, कांटेक्ट की शुरुआत नहीं करनी है। आप सिंपली वेट करते हैं कि जब वो इंसान जिनसे आपका ब्रेकअप हुआ हुआ है, सेपरेशन हुई हुई है, वो आपसे कांटेक्ट जब करेंगे फिर आपने उनको जवाब देना है। और जवाब भी उस सूरत में देना है जब आप उस इंसान को वापस अपनी ज़िंदगी में लाना चाहते हों। सो, सबसे इम्पॉर्टेंट nocontactrule का पॉइंट ही ये है और इसका मतलब ये है कि आपने कांटेक्ट इनिशिएट नहीं करना है। और जब आपने अप्लाई कब करना है nocontactrule, जब कोई इंसान आपसे डिमांड कर रहा है कि उसने आपके साथ ख़त्म करना है रिलेशनशिप, जब आप लोगों ने हर चीज़ ट्राई कर ली, आप लोगों ने सब कुछ करके देख लिया, लेकिन रिलेशनशिप ट्रैक पर नहीं आ रहा, चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं, उस वक्त आप no contact rule अप्लाई करते हैं। सो, ऐसे नहीं कि कोई छोटे छोटी सी अनबन हो गई और उस पर आपने किया है। जब आप हर चीज़ करके थक चुके हैं, चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं, उस वक्त इंपॉर्टेंट है कि आप no contact rule को अप्लाई कर दें। और अप्लाई कैसे करना है? सिंपली आपने कांटेक्ट नहीं करना, मंज़र से गायब हो जाना है, ना कॉल करनी है, ना टेक्स्ट करना है, इवन के क्लोजर भी नहीं देना। आपने ये नहीं कहना कि मैं no contact rule अप्लाई करने लगा हूँ या करने लगी हूँ क्योंकि तुमने मेरे साथ ये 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 किया और मैं अब तुमसे कभी बात नहीं करूँगा या तुमसे मैं कभी बात नहीं करूँगी, you know, इस तरह का कोई टेक्स्ट मैसेज नहीं करना। बस सिंपली आपने खामोश हो जाना है। और ये चीज़ बहुत वर्क करती है, याद रखिएगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में ये चीज़ आज़माई है और इस चीज़ ने हमेशा काम किया है, यानी लिटरली इस no contact rule ने हमेशा काम किया है, कभी फेल नहीं हुई मैं। तो ये मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रही हूँ कि आपने इनिशिएट नहीं करना है। सो बेसिकली no contact का मकसद क्या है? आपको एम्पावर करना, आपकी पर्सनैलिटी को स्ट्रेंथन करना। इसका मकसद ये मत बनाएं कि बस वो इंसान किसी तरह आपकी ज़िंदगी में वापस आए। वो इंसान तो वापस आएगा ही आएगा या आएगी, लेकिन मकसद ये है कि आप सामने वाले इंसान को ये बता रहे हैं कि आपके अंदर इतनी इमोशनल स्ट्रेंथ है कि आप उससे दूर रह सकते हैं, क्योंकि पहले आप उसको चेज़ कर रहे थे, अब आप उसको चेज़ नहीं कर रहे हैं, जिससे उस इंसान को ये मैसेज जा रहा है कि आपकी पर्सनैलिटी स्ट्रॉन्ग है, आप उसके लिए कोई मर नहीं रहे हैं, आप इमोशनली स्ट्रॉन्ग हैं और आप उससे दूर रह सकते हैं। और एक और चीज़, जब आप no contact rule में हैं, no contact आपने अप्लाई कर दिया है, आपने उस इंसान को ना तो आपने ब्लॉक करना है, इस तरह की कोई हरकत नहीं करनी, आपने उसके सोशल मीडिया पर नहीं जाना है, उसकी कोई सोशल मीडिया पर एक्टिविटी को लाइक नहीं करना, शेयर नहीं करना, उसके ख़िलाफ़ या अपनी सिचुएशन से रिलेटेड कोई आपने पोस्ट नहीं लगानी है, इस तरह की छोटी छोटी चीज़ें भी नहीं करनी है आपने, जिससे ये साबित हो कि आप किसी ना किसी तरह उसका रिएक्शन निकलवाना चाह रहे हैं या उसको वापस हासिल करना चाह रहे हैं। बस आपने कंप्लीट स्पेस देनी है उस इंसान को जिसने आपसे ब्रेकअप मांगा है, उसको आपने कंप्लीट स्पेस देनी है उसकी, जो वो आपसे चाह रहा है या चाह रही है। सो आपने बिल्कुल भी कांटेक्ट नहीं करना है। सो आई फील कि अब तक इस पॉइंट तक आपको पता चल गया होगा कि no contact rule is not about 90 days, 30 days और 10 डेज़। इट्स सिंपली कि आपने इनिशिएट नहीं करना है, सिंपली। अब चाहे वो इंसान 10 साल बाद वापस आए, 6 साल बाद वापस आए, 4 दिन बाद वापस आए। सो जैसा मैंने आपको बताया कि पॉइंट ये है कि आप उस वक्त तक मजबूत हो चुके होंगे, डे बाय डे आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग कर रहे होंगे कि मैंने उसको टेक्स्ट नहीं करना, उसको कॉल नहीं करनी। आपके लिए शुरू में चैलेंजिंग होगा, But you can do this. और आखिर तक जब वो इंसान काफ़ी गैप के पास आपके पास वापस आएगा भी तो आप बहुत स्ट्रॉन्ग हो चुके होंगे इमोशनली, और जो एक आपके अंदर एक क्रेजीनेस है इस वक्त उस इंसान के लिए, और जो आप भूल जाते हैं जब वो आपको एक टेक्स्ट मैसेज करे, आप भूल जाते हैं कि आपने कैसे एक्ट करना है, आप बिल्कुल बिछ जाते हैं, वो एक इमोशनल स्ट्रेंथ आ जाएगी उस वक्त तक आपके अंदर जब आप वो एक गैप देंगे। सो ये गैप एक जो है ये वैसे भी आप लोगों के रिश्ते के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होगा इस पॉइंट पर। अगर आपके दरमियान बहुत सख्त लड़ाई हो चुकी है, इवन के अब्यूज़ तक भी अगर हो चुकी है कुछ लोगों के दरमियान, नो मैटर what आपकी सिचुएशन कितनी ही ख़राब क्यों ना हो गई हो, आप जब पीछे हटेंगे और no contact rule को अप्लाई करेंगे, चीज़ें नॉर्मल होंगी, चीज़ों को बैलेंस होने में you know काफ़ी मदद मिलेगी, और आपका जो अट्रैक्शन का लेवल कम हो चुका है आपके पार्टनर की नज़र में, उसको दोबारा बिल्ड होने में भी आसानी होगी, वो वो अट्रैक्शन का लेवल दोबारा आपका बिल्ड हो जाएगा। सो आई फील कि इस वीडियो से कुछ ना कुछ आपको हेल्प ज़रूर मिली होगी, और इस no contact के ऊपर अभी बहुत सी और इन्फॉर्मेशन है, बहुत सी चीज़ें हैं जो मैंने और लर्न की हैं, जो मैं आपसे शेयर करूँगी। और अगर आप लोगों के और भी क्वेश्चंस हैं no contact rule से रिलेटेड और nocontact से रिलेटेड कि कैसे आप किसी को वापस अपनी लाइफ में ला सकते हैं, और कोई अगर डर है, कोई फियर है nocontact से रिलेटेड कि पता नहीं ये अप्लाई करके वो इंसान आपसे और दूर चला जाएगा या चली जाएगी और कभी वापस नहीं आएगी, इन सारे टॉपिक्स के ऊपर भी मैं आपके लिए वीडियोस बनाऊंगी। सो इस वीडियो के नीचे आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में मुझे अपने क्वेश्चंस ज़रूर बताने हैं और आने वाले दिनों में मैं उनके ऊपर भी वीडियोस बनाऊंगी। सो आई रियली होप कि ये वीडियो किसी ना किसी तरह आपके लिए हेल्पफुल रही। Thank you so much for watching. I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.